हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है विनय और आप देख रहे हैं विनय की पाठशाला। आज दोस्तों हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे exercise 3d की, जो कि class8 से ली गई है। और इस एक्सरसाइज के जो प्रश्न होंगे वो हमारे ghanmul से संबंधित प्रश्न होंगे कि ghanmul का उपयोग हम किस तरह से प्रश्नों में करते हैं। तो उसी क्रम में आइए देखते हैं हम लोग इस एक्सरसाइज का पहला प्रश्न। तो दोस्तों प्रश्न दिया गया है कि एक पेटी में सेब इस प्रकार रखे गए हैं कि प्रत्येक तह की प्रत्येक पंक्ति में उतने ही सेब हैं जितनी की उस तह में पंक्तियां हैं। यदि तहों की कुल संख्या पंक्तियों की संख्या के समान है तथा पेटी में कुल इतने सेब रखे गए हैं तो प्रत्येक तह में बताइए कि कितने सेब रखे गए हैं। तो दोस्तों याद कीजिए, वर्गमूल में जब इस तरह के प्रश्न होते थे तो हम आपसे कहते थे ये देखना है जहाँ पे उतने और जितने हो, तो यहाँ पे उतने और जितने हैं। तो अब हमारे पास समस्या ये आती है कि इसका हम वर्गमूल निकालें जो संख्या दी गई है, या उसका हम ghanmul निकालें, ठीक है ना भाई। अभी तो हमें पता है कि ghanmul की एक्सरसाइज में दिया गया है तो इसमें ghanmul निकालना होगा, लेकिन एग्जाम में हमें कैसे देखना है, तो उसमें हमें सीधा सा ये देखना है कि उसमें ये वर्ग वाले प्रश्नों में यहाँ पे पेटी नहीं आएगा, यहाँ पे वर्गाकार शब्द आएगा, है ना। कैसा शब्द आएगा? वर्गाकार शब्द आएगा। यहाँ पे है पेटी शब्द। तो जो भी ghanmul के प्रश्न होंगे उसमें पेटी होगा हमारा, उसमें संदूक होगा हमारा, उसमें बक्सा होगा हमारा, ये जितने भी घनाकार चीज़ें हैं जिसमें लंबाई चौड़ाई के साथ साथ गहराई भी होती है, तो इन सब में क्या भी होती है, गहराई भी होती है। तो ये भी चीज़ें होंगी साथ में। तो हम लोग उतना हो जितना हो उसके साथ साथ हम लोग ये देखेंगे कि आकृति कौन सी दी गई है। तो यहाँ पे पेटी दिया गया है, इसका मतलब हमें इस संख्या का ghanmul निकाल देना। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम लोग 1728 के कर लेंगे अभाज्य गुणनखंड। अंत में 8 है तो 2 से दो अट्ठे सोलह, दो एक दो बारह, दो छक्का बारह, दो चौको आठ, पुनः दो से तो दो चौको आठ, दो तीन छः, दो दूनी चार, और अंत में दो है तो दो दूनी चार, दो एकम दो, दो छक्का बारह, और इधर जो है दो से दो एकम दो, एक में जाएगा नहीं शून्य, दो अट्ठे सोलह, पुनः दो से दो पंचे दस, दो चौको आठ, पुनः दो से दो दूनी चार, दो सत्ते चौदह, और ये दो से नहीं जाएगा तीन से तीन एम सत्ताईस, तीन त्रिका नौ, और अंत में तीन एकम तीन। तो ये आ गए इसके अभाज्य गुणन। और उसके बाद अब हम लोग लिखेंगे कि अतः प्रत्येक तह में कुल पंक्तियां बराबर। अभी हम पंक्तियां निकाल रहे हैं, प्रत्येक तह में सेव नहीं निकाल रहे हैं। होगा क्या कि ये इसका फिगर हमारा बनेगा घन के आकार का और इस तरह से, है ना। तो ये जो मेरा ज़मीन में जब कोई बक्सा रखते हैं तो ज़मीन में जो चीज़ रखती है तो उसमें ये पूरी तह होती है और इसमें तह में पंक्तियाँ हो गई इस तरह से। तो अभी हम निकाल रहे हैं कि कुल पंक्तियाँ एक दो तीन चार जितनी भी हैं और फिर उस पंक्ति में कितने सेब हैं उनका गुणा करके तब ये एक तह में कुल कितने सेब हैं वो पता चलेगा हमको। ठीक है, जैसे एक तह हमने ये ये है यहाँ पे चार चार चार, तो कितने हैं कुल चार तिया बारह, इस तरीके से, है ना। तो देखते हैं, पहले हम लिख लेंगे कि प्रत्येक तह में कुल कितनी पंक्तियां हैं और वो हमारा आएगा ghanmul का चिन्ह और जो भी संख्या दी गई थी सत्रह सौ अट्ठाईस। तो अब हम इसको लिख लेंगे ghanmul का चिन्ह लगा के। और कितने गुणनखंड आए थे अब आज, दो तीन छः बार तीन था और तीन बार एक दो तीन चार पाँच छः बार दो है और तीन बार तीन है, वही लिख लेंगे। तो दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन और दो और है। ठीक है, अब जो है एक ये दो का आ गया, एक ये तीन का आ गया और ये भी दो का आ गया। तो इस तरीके से तीन दूनी छः दूनी बारह, ये प्रत्येक तह में कुल पंक्तियां आ गई। अब प्रत्येक तह में कुल सेव कितने होंगे, अतः प्रत्येक तह में कुल सेव बराबर जितनी पंक्तियां हैं, और प्रश्न कह रहा है कि उतने ही सेव हैं उस पंक्ति में, तो बारह गुणे बारह, तो यानी एक सौ चवालीस। तो दोस्तों ये था पहला प्रश्न और इसका आंसर। उम्मीद करते हैं आप लोग इसको समझ गए होंगे। अब देखते हैं इसका दूसरा प्रश्न। तो दोस्तों दूसरा प्रश्न दिया गया है कि एक पेटी में दो सौ सोलह आम घन के रूप में सजाकर रखे गए हैं, ज्ञात कीजिए पेटी में आम की कितनी तहें हैं। दोस्तों वीडियो को छोड़ के मत जाइएगा यहाँ पे, क्योंकि सारे प्रश्न अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल आपको हर चीज़ क्लियर हो जाएगी। एक प्रश्न के बीच में भी कुछ बातें बता देते हैं, तो इसलिए जो है पूरा वीडियो देखिए तभी आपको जो है बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो अब देखते हैं कि दूसरे प्रश्न में दिया गया, इसमें भी क्या दिया है, पेटी, और पेटी हमारी कैसी होती है, घन आकार की होती है। ठीक है, तो अब सीधा सा वही काम दो सौ सोलह जो दिया गया है उसका हम लोग निकाल लेंगे ghanmool. तो अब आज गुणनखंड कर लेंगे, अंत में छः, तो दो से दो एकम दो, शून्य दो अट्ठे सोलह, पुनः दो से तो दो पंचे दस, दो चौको आठ, पुनः दो से तो दो दूनी चार, दो सत्ते चौदह, पुनः तीन से तीन एम सत्ताईस और नौ का तीन का नौ और तीन एकम तीन। पूछा है कि पेटी में आम की कितनी तहें हैं, तो लिख देंगे अतः पेटी में आम की कुल तहें बराबर एक बार प्रश्न को अच्छे से समझ लो तो इतना इजी लगने लगता है कि मज़ा आने लगता है प्रश्न लगाने में। घनमूल का चिन्ह और संख्या कितनी दी गई है, 216 लिख लिया, तो बराबर घनमूल का चिन्ह 216 में तीन बार दो था और तीन बार तीन था, तो हमने उसको भी लिख लिया। ठीक है, अब जोड़े बनाएंगे तीन तीन के, तो ये और ये है, एक दो आया और एक तीन आया, तो दो तीन छः। अतः कितनी तहें हैं, छः तहें हैं। एक तह में कितने आम हैं, छः आम हैं, और प्रत्येक तह में कितनी पंक्तियां हैं, छः पंक्तियां हैं। तो ये तीनों आंसर में से कुछ भी आंसर पूछ सकता है। तो ये था प्रश्न नंबर दो। अब चलते हैं इसके प्रश्न नंबर तीन पर। तो दोस्तों तीसरा प्रश्न है कि एक संदूक में चाक के डिब्बे घन के रूप में रखे गए हैं, यदि कुल डिब्बों की संख्या सत्ताईस सौ चौवालीस हो तो संदूक में एक तह में कितने डिब्बे हैं। यहाँ पे दोस्तों एक और अनुमान आप लगा सकते हैं, यहाँ जहाँ पे भी तहो तह का शब्द आए, तहें मतलब एक के ऊपर एक रख रही हैं चीज़ें, है ना। तो जहाँ पे भी तहें होंगी इसका मतलब वहाँ पे गहराई भी आ रही है, लंबाई चौड़ाई तो होगी ही। तो सीधा सा हम लोग देख के कह देंगे कि इसमें हम घन निकालेंगे संख्या का। तो उसके लिए घनमूल के लिए हमें गुणनखंड करने पड़ेंगे अभाज्य। तो लिख लेते हैं संख्या सत्ताईस सौ चौवालीस, अंत में चार है तो दो से दो एकम दो, दो तीन छः, एक चार चौदह, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, पुनः दो से दो छक्का बारह, दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह, एक दो बारह, दो छक्का बारह, पुनः दो से तो दो तीन छः, दो चौको आठ, दो तीन छः, ये जाएगा सात से, तो सात चौको अट्ठाईस, सात निम्मा तिरसठ, सात सत्ते उनचास, सात एकम सात, बहुत ही थे। अब हम लिख लेंगे यहाँ पे एक पंक्ति में चार के कुल डिब्बे बराबर, और जो भी संख्या दी गई थी सत्ताईस सौ चवालीस का, उसका हम लोग निकाल देंगे घनमूल। तो घनमूल का हो गया चिन्ह, तीन बार दो आया था, तीन बार आया था सात, ठीक है ना, कहीं कोई गलती तो नहीं है, देखते रहिए आप। तो ये दो समूह हो गए, एक दो का एक सात का, तो हो गया सात दूनी चौदह। अब यहाँ पे एक पंक्ति में चाक के कुल डिब्बे जो थे वो हमारे निकल आए। अब पूछा है कि पूरी तह में, प्रश्न नंबर एक की तरह से है ना, जैसे ये पूरी तह है तो एक पंक्ति में चौदह लगे हैं और चौदह ही पंक्तियां हैं, तो कुल कितने डिब्बे हो गए, वही अब लिखेंगे। अतः तह में कुल डिब्बे, तो एक पंक्ति में थे चौदह और जितनी पंक्तियां हैं उतनी ही एक पंक्ति में डिब्बे हैं। तो एक पंक्ति में डिब्बे थे चौदह, तो इसका मतलब चौदह ही पंक्तियां हैं, तो चौदह और चौदह का गुणा कर देंगे, तो ये गुणा आप लोग चौदह की घात दो आप लोगों ने किया है एक सौ छियानवे, तो ये हमारा एक सौ छियानवे आंसर आ जाएगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं आप लोग इसको समझ गए होंगे। और तो चलिए आप लोग चौथा प्रश्न लगाइए, हमसे पहले लगाने का प्रयास कीजिए। तो दोस्तों चौथा प्रश्न है कि एक शोरूम में कांच के रंगीन घन एक दूसरे से सटाकर इस प्रकार रखे गए हैं कि वो घन का आकार ले लेते हैं। यदि इस प्रकार रखे गए रंगीन घनों की कुल संख्या 512 हो तो ज्ञात कीजिए रंगीन घनों की कितनी तहों से उक्त घनाकृति बनी है। यहाँ पे भी देखो दोस्तों, घन शब्द आया है, इसका मतलब इसका घनमूल निकलेगा। और दूसरा ये तह वाला शब्द जो हमने बताया था आपको पिछली बार, और तो बिना कुछ सोचे समझे हम लोग जो भी संख्या दी गई है 512 उसका हम लोग क्या निकालेंगे, घनमूल निकालेंगे और उसके लिए अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो दो से दो दूनी चार, दो पंचे दस, दो छक्का बारह, पुनः दो से दो दूनी चार, सॉरी दो एकम दो, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, पुनः दो से तो दो छक्का बारह, दो चौको आठ, पुनः दो से तो दो तीन छः, दो दूनी चार, पुनः दो से तो दो एकम दो और दो छक्का बारह, पुनः दो से तो दो अट्ठे सोलह, पुनः दो से तो दो चौको आठ, पुनः दो से तो दो दूनी चार और अंत में दो से दो एकम दो। अब जो है हम लिख देंगे अतः कुल तहें बराबर और घन मूल का चिन्ह हो जाएगा 512। तो घन मूल का हो जाएगा चिन्ह और 512 की जगह पर दो के तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो दो हम यहाँ पर लिख देंगे नौ बार, चार पाँच छः सात आठ नौ। अब देखो कितने समूह बने, तीन तीन के तीन समूह बने, तो दो एक दो इससे आ गया और एक दो इससे आ गया, तो दो दूनी चार दूनी आठ, तो कुल कितनी तहें हैं, आठ तय हैं। एक तह में कितने घन रंगीन घन रखे गए हैं वो भी आठ हैं, और प्रत्येक तह में कितनी पंक्तियां हैं वो भी आठ हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं ये प्रश्न नंबर चार आप लोग समझ गए होंगे। अब चलते हैं इसके अगले प्रश्न यानी प्रश्न नंबर पाँच पर। तो दोस्तों पांचवा प्रश्न दिया गया है कि प्रधानमंत्री के राष्ट्रीय राहत कोष के लिए एक विद्यालय की एक कक्षा का प्रत्येक विद्यार्थी उस कक्षा के विद्यार्थियों की संख्या के घन के बराबर रुपए चंदे में देता है। इस प्रकार यदि कुल चंदे की धनराशि पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस हो तो उस कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं। तो दोस्तों घन शब्द आया है और एक कक्षा में जितने विद्यार्थी हैं उतना ही चंदा दिया गया है और उतने ही छात्रों द्वारा दिया गया है। तो हम देख लेते हैं जो भी संख्या दी गई है उसका सीधा सा एक अर्थ है कि हमें उसका घन निकालना है। तो अंत में पाँच है तो पाँच तिया पंद्रह, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, पुनः अंत में पाँच है तो पाँच छक्का तीस, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, पुनः अंत में पाँच है तो पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, पुनः अंत में पाँच है तो पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, पुनः अंत में पाँच है तो पाँच पंचे पच्चीस और पुनः अंत में पाँच एकम पाँच। अब हम इधर लिख देंगे अतः कुल विद्यार्थी बराबर और ये हमारा क्या आ जाएगा, घनमूल का लगा देंगे चिन्ह और पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस। अब जो भी हमारे अभाज्य गुणनखंड आए हैं उनको हम लोग लिख देंगे। तो ये पाँच आया था छः बार, तो पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, पाँच पाँच के समूह बना लिए तो दो समूह बने, तो पाँच गुणे पाँच यानी पच्चीस। तो कितने विद्यार्थी थे, पच्चीस विद्यार्थी थे और यही हमारा आंसर आ गया दोस्तों। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। अब चलते हैं इस एक्सरसाइज के अंतिम प्रश्न पर। तो दोस्तों बहुत अच्छा प्रश्न है ये, और छठवां प्रश्न है कि एक, एक घनाकार टंकी में 1331 लीटर पानी आता है, टंकी की माप ज्ञात कीजिए यदि 1000 लीटर पानी का आयतन एक घन मीटर के बराबर हो। ठीक है, तो अब यहाँ पे हमें दिया गया है, सबसे पहले हम देख लेते हैं 1000 लीटर पानी का आयतन एक घन मीटर, तो 1331 लीटर पानी का आयतन कितने घन मीटर होगा, ये संख्या ऊपर आ जाएगी 1331, यहाँ पे जो संख्या है ये बटे में आ जाएगी, बटे में 1000 और ये घन मीटर। ठीक है, अब हमें टंकी की माप ज्ञात करनी है, यानी कि उसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई ज्ञात करनी है। चूँकि टंकी घन के आकार में है इसलिए तीनों भुजाएं उसकी बराबर होंगी। और भुजा निकालने के कैसे, अतः टंकी की एक भुजा बराबर, एक भुजा निकाल लेंगे, वही नाप सभी भुजाओं की होगी और वो भुजा होगी घनमूल का चिन्ह टंकी का आयतन। ठीक है ना, समझ गए आप लोग, पीछे भी कुछ प्रश्न किए थे इस तरह से। तो अब जो है टंकी का आयतन कितना दिया गया है, ये हमने अभी एक हज़ार तीन सौ इकतीस बटे एक हज़ार घनमूल का चिन्ह। दोनों संख्याओं के हम लोग अभाज्य गुणनखंड पहले कर चुके हैं तो यहाँ पे हम नहीं करेंगे। एक हज़ार तीन सौ इकतीस के होते हैं ग्यारह गुणे ग्यारह गुणे ग्यारह, आप लोग करके देखिएगा। और एक हज़ार के हमने बताया था दस गुणे दस गुणे दस लिख देते हैं, वैसे पाँच दूनी दस, पाँच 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 गुणे दो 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 होता। यहाँ पे देखो तीन बार ग्यारह है तो यहाँ से एक ग्यारह आएगा, यहाँ से एक दस आएगा, तो ये हो जाएगा ग्यारह बटे दस। अब दस का ग्यारह में दे देंगे भाग, तो ये हो जाएगा एक दशमलव एक मीटर। तो यहाँ से हमारी टंकी की भुजा की लंबाई क्या निकल के आई, अतः टंकी की भुजा बराबर एक दशमलव एक मीटर। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये प्रश्न समझ में आया होगा और इस तरीके से आपकी ये एक्सरसाइज कंप्लीट होती है।